Hello Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग Amines के Basis City के बारे में बात करेंगे और हम लोग देखेंगे कि Amines के Basis City को कौन कौन सब Factor influence करता है जो तीन Factor मेंली हम लोग इस वीडियो में डिस्कुस करेंगे वो पहला Factor है Inductive Effect और दूसरा Factor Inductive Effect और दूसरा Factor जो है वो है Solvation Energy का यानि Solvation Energy कैसे Basis City of Amines को Affect करता है और तीसरा Finally हम लोग एक और Factor देखेंगे वो है Asteric Effect यानि Molecular का Size का क्या Effect होता है Basis City of Amines पे अप एक Reaction याद होगा आप NH3 का So NH3 है इसको अगर आप किसी Acid के साथ React कीजिए Acid मतलब H3O Plus अगर इसके साथ React करते हैं तो क्या होता है H Plus ले लेता है और एक Water Molecular Glaze होता है और एक Equilibrium Reaction है Acid Base Reaction है यानि आपको NH4 Plus और H2O Molecular बनता है अगर इस NH3 में कोई एक Hydrogen को हटा दीजिए और एक Alkyl Group लगा दीजिएगा तो यह Amine हो जाता है इसके से में यह Primary Amine है इसको अगर आप H3O Plus से React कीजिएगा तो सेमी टैप का Reaction होगा H3O Plus से एक H Plus ले लेगा और ए बनाएगा R NH3 Plus और एक Water Molecule Relage हो जाएगा यानि कि यह Acid Base Reaction है इक Equilibrium में रहेगा जिनरली यह जो Reaction होता है वो Left की Side में होता है यानि कि Right Side में बहुत ही कम Molecule जाता है Mostly Left Side में रहता है यानि कि यह Beak Base है अब चाहे तो इस Reaction का Potential Energy डाग्राम भी बना सकते हैं हम क्या कर सकते हैं By Axis पे Potential Energy और X Axis पे Reaction Progress को दिखा सकते हैं तो X Axis पे आपका Reaction Progress तो इस Case में Basically आपका शुरू में Amine है Amine प्लस Water जो कि आपका Reactant है Amine प्लस Water और यहाँ पे आपका Ammonium Salt प्लस Water Basically Reactant के साइड में Water नहीं है H3O Plus है तो H3O Plus लिखना ज़्यादा अच्छा होगा तो इस Reaction का Potential Energy Diagram आप इस दोनों का अगर मिला दीजिए तो यह इस Reaction का Potential Energy Diagram है आप कह सकते हैं यहाँ देख सकते हैं कि Reactant का Energy कम है Product का Energy ज़्यादा है इसलिए यह ज़्यादा तर Reaction जो है Reactant साइड में Left साइड में होता है अब यहाँ पर एक Important बात यह है कि अगर कोई Factor जो की R NH3 Plus को Stabilize करेगा वो Reaction को Right साइड में Shift करेगा यानि जो Factor R NH3 Plus यानि Ammonium Ayan को Stabilize करेगा वो Reaction को Right साइड में Shift करेगा तो हम लोग का सकते हैं, Any Factor, Any Factor that stabilizes, that stabilizes, the Ammonium Ion, Ion will shift the reaction, will shift the reaction, right, shift the reaction, right side, या तो दूसरे बात में क्या कह सकते हैं, कि इस Base को एक अच्छा Base बनाएगा, यानि Base के Basicity को Improve करेगा, तो जो Factor इसको Ammonium Ion का Stability को बढ़ाता है, वो Basicity को भी बढ़ाएगा, यानि Base City क्या हो जाएगा, Increase हो जाएगा, क्योंकि Base City का मतलब क्या है, यानि आपका Reaction जो है, Right Side में जाना चाहिए, दूसरे सब्दों में इसको ऐसे भी कह सकते हैं, कोई Factor जो R NH2, R NH2 को Stabilize करता है, वो Reaction को Left Side ले जाएगा, यानि Base City को क्या करेगा, घट आएगा, तो हम लोग कर सकते हैं, Any Factor that Stabilizes the Amine will shift the Reaction Left, और इसका मतलब क्या है, Base City को क्या करेगा, Base City को एग घटा देगा, तो अब कौन-कौन से Factor हो सकता है, जो Ammonium Ion को Stabilize करे, तो पहला Factor है, Inductive Effect, तीन Amine यहाँ पे लेंगे, या कहें Ammonia भी हम ले लेतें, Ammonia के Corresponding जो Conjugate Acid होगा, यानि Ammonium Ion कुछ ऐसा दिखेगा, Primary Amine अगर आप लें, तो उसका Corresponding Conjugate Acid कुछ ऐसा दिखेगा, Secondary Amine अगर लें, तो उसका Conjugate Acid कुछ ऐसा दिखेगा, और Finally अगर आप एक Tercory Amine लेते हैं, तो उसका जो Conjugate Acid है कुछ ऐसा दिखेगा, आपको याद होगा कि Alkyl Group जो होता है, वो Inductive Effect के तरू इलेक्ट्रोन डोनेट करता है, तो यहाँ पे देखे, Tercory के Case में, तीनों Alkyl Group जो है इलेक्ट्रोन को डोनेट कर रहा है, यानि कि इसको Estabilize कर रहा है, प्लस चार्ज को Estabilize कर रहा है, तो थ्री डिग्री के Case में, तीन Alkyl Group है जो की Estabilize कर रहा है, आपका दो डिग्री का Amine है, तो उसमें दो Alkyl Group है, जो की Ammonium Ion को Estabilize कर रहा है, अगर वन डिग्री का Amine है, तो उसमें वन Alkyl Group है, जो की इसको Estabilize कर रहा है, और Ammonium Ion, simply इस case में कोई भी alkyl group नहीं है जो की इस iron को stabilize करे तो कहने का मतलब एह हुआ कि सबसे ज़्यादा stable कौन हुआ 3 degree का जो amine है सबसे ज़्यादा stable हुआ 3 degree amine जो है सबसे ज़्यादा stable है उसके बाद 2 degree उसके बाद 1 degree उसके बाद ammonium तो corresponding basic city का order क्या हो गया आप कहेंगे जितना ज़्यादा stable है उतना ही ज़्यादा basic है यानि basic city का order हुआ 3 degree का amine है सबसे ज़्यादा basic होना चाहिए यानि यह है basic city order in fact gas phase में यही order होता है gas phase कहने का मतलब एह हुआ कि molecule को आपने gaseous phase में रखा कोई water नहीं है वहाँ पे कोई solution नहीं है या कहें कि ऐसा solvent जिसमें की कोई solvation नहीं हो रहा उसमें basic city का order यही होगा यानि 3 degree का amine जो है सबसे ज़्यादा basic होगा तो यह जो order है वो gas phase में पाया जाता है यानि gas phase में आप से पूछा जाए कि कौन सा amine सबसे ज़्यादा basic होगा तो आप कहेंगे 3 degree का amine सबसे ज़्यादा basic है उसके बाद 2 degree, 1 degree और last में ammonia जो है सबसे कम basic है मगर एक दूसरा factor जो influence करता है basicity को वो है solvation तो पहला factor जो हमने देखा वो inductive effect का factor था तो एक factor हमने discuss किया पहला factor जो inductive effect का था अब हम लोग discuss करते हैं दूसरा factor जो है solvation energy का जैसा कि अभी हमने कहा कि कोई factor जो ammonium ion को stabilize करता है reaction को right side ले जाएगा और basicity को क्या करेगा basicity को बढ़ाएगा तो water molecule जो है अगर इसको पानी में abacicity आप कर रहे हैं हम लोग basic reaction पानी में करते हैं तो क्या होगा पानी molecule जो है ammonia को या amine को solvate करेगा जैसे माल लीजिए ammonium ion है ammonium ion A आपका हो गया इसको पानी molecule कैसे stabilize करेगा पानी molecule के पास oxygen है तो यह जो है इसके साथ एक hydrogen bond बना सकता है इसी तरह के से यहाँ पे एक hydrogen bond बन सकता है यहाँ पे OH2 जो है इसके साथ hydrogen bond बना सकता है OH2 यहाँ पे hydrogen bond बना सकता यहाँ कि इस केस में चार hydrogen bond बन रहा है ammonium ion के केस में और चारो जो hydrogen bond बन रहा है इसमें जो ammonium ion है hydrogen bond को donate कर रहा है यानि donor है, अगर आप अब primary amine को लेते हैं, primary amine कहने का मतलब क्या हो गया, एक hydrogen को हटा करके आपने यहाँ पे एक alkyl group लगा दिया, तो corresponding जो iron होगा, corresponding conjugate acid होगा, उसका spaces का हमने यहाँ पे लिखा है, इस case में आप बताईए कितना hydrogen bond बना सकता है, इस case में A यहाँ से बना सकता है, पानी molecule को हम लिख रहे हैं OH2, OH2 बेसिकली पानी molecule है, वो को हमने इधर लिखा है ताकि hydrogen bond को बनता हुआ दिखा सके, तो इस case में 3 hydrogen bond है जो की बन रहा है, अगर secondary लिखेगा तो कितना बनेगा, आप खुदी से बता सकते हैं, secondary लिखेगा तो 2 hydrogen bond आप बना सकते हैं, एक यहाँ बना लिजेगा, एक यहाँ बना लिजेगा, इस case में 2 hydrogen bond आप बना सकते हैं, अगर आपने फिर tertiary लिया, तो एक hydrogen bond बनाएंगे, अगर आपने tertiary ले लिया, यानि कि 3 alkyl group है उसमें, एक hydrogen है, इस case साथ bond बना लिजे, तो AOH2 हो गया, तो इस case में basically एक hydrogen bond ही आप बना पाएंगे, तो आप देखिए, किस case में सबसे ज़्यादा hydrogen bond बन रहा, तरसरी के case में, नहीं, ammonium के case में सबसे ज़्यादा hydrogen bond बन रहा, तो सबसे ज़्यादा stable कौन होगा, जितना ज़्यादा hydrogen bond बनेगा, जितना अच्छा से solvate होगा, जितना ज़्यादा bond, उतना ही ज़्यादा energy release, उत से कम AStable होगा, तो हम कह सकते हैं इसके basis पे सबसे ज़्यादा AStable कौन हुआ, सबसे ज़्यादा AStability का ओडर हम लिख रहे हैं, सबसे ज़्यादा NH4+, उसके बाद R NH3+, उसके बाद R 2 NH+, R 2 NH2+, और उसके बाद R 3 NH+, यह AStability का ओडर है, जो AStability का ओडर होगा, वही आपका Basis City का ओडर हो जाएगा, क्योंकि जितना ज़्यादा AStability होता है, उतना ही अच्छा Basic होता है, यह बेसिस City का ओडर हम कर सकते हैं, Ammonium जो होना चाहिए, Ammonia जो होना चाहिए सबसे अच्छा Base, R NH2 उसके बाद Primary, उसके बाद Secondary, उसके बाद आपका Tertiary, R 3 NH, तो होना चाहिए था Ammonia सबसे ज़्यादा, Basic उसके बाद Primary, उसके बाद Secondary, उसके बाद Tertiary, तो A हुआ किसके basis पे, A हुआ सुल्वेशन के basis पे, इसके पहले हमने देखा था, Inductive Effect के basis पे, और हमने कहा था कि Gass Phase में जो भी आडर हमने Inductive Effect के basis पे धिया है, वही आडर होगा, मगर पानी में दोनों Effect काम करेगा, Inductive Effect भी काम करेगा और Sulvation Effect भी काम करेगा, इसलिए अगर एक कोई solution में हम basicity देखना चाहते हैं, तो दोनों के combined effect को हमको देखना पड़ेगा, जैसे यहाँ पर करते हैं, inductive effect के basis पे क्या आया था, inductive effect के basis पे 3 degree सबसे ज़्याद आया था, उसके बाद 2 degree, उसके बाद 1 degree, उसके बाद ammonia, यह था inductive effect के basis पे basicity का order, inductive effect, inductive effect अगर आप solvation का effect लें, तो क्या आड़ रहा था, 3 degree, नीचे की तरफ, 3 degree, 2 degree, 1 degree, उसके बाद ammonia, उल्टा side में, सबसे ज़्याद बेसिक काँ था, ammonia, तो यह था आपका solvation के basis पे, solvation के basis पे, सबसे ज़्यादा ammonia था, मगर inductive effect के basis पे, सबसे ज़्यादा tertiary amine था, अगर यहाँ आप ध्यान से देखेगा, तो दोनों effect counteract कर रहा है, यानि inductive effect, जहां बढ़ाना चाह रहा है, वहीं पे solvation, basicity को घटाना चाह रहा, example के लिए 3 degree को देखे, 3 degree को inductive क्या करना चाह रहा, बढ़ाना चाह रहा, मगर 3 degree को solvation क्या करना चाह रहा, basicity को घटाना चाह रहा, basically होता यह है, कि यह दोनों factor एक दूसरी को neutralize कर देते हैं, almost, most of the cases में, a means का जो basicity होता है, वो secondary कहें, tertiary कहें, primary कहें, almost similar होता है, बट थोड़ा भी बहुत difference तो होता ही है, जिसको कि हम लोग यहाँ पर discuss करते हैं, तो यहाँ पर question यह उड़ता है, कि चुकि दोनों factor जो है opposing है, तो किस factor को लें, किस factor को dominate करें, यानि कौन सा factor जो है आपका, आपका basicity का overall order बताएगा, यानि combined effect कैसे ले, तो यह आपका experiment के basis पे आ सकता, experiment करिए, उहाँ से आप बता सकते हैं, कि कौन सा ज़्यादा basic है, कौन सा कम basic है, और experiment से verify हमने किया, कि अगर R का value, दो ही R का value हमनों discuss करेंगे, R जब आपका methyl group है, तो experiment से पाया गया, कि 2 degree का amine जो है, वो सबसे ज़्यादा basic है, उसके बाद 1 degree, उसके बाद 3 degree, उसके बाद ammonia, यानि कहने का मतलब हुआ, कि CS3 NH, CS3 NH2, and then हो गया आपका CS3 Thrice NH, N, and उसके बाद NH3, यह आपका basicity का order होगा, यानि 2 degree सबसे ज़्यादा, उसके बाद 1 degree, 3 degree, उसके बाद ammonia, अब ध्यान देजिए, 2 degree amine को दोनों ही factor support कर रहता है, ने बीच में था, 2 degree को inductive effect जो है, थोड़ा बढ़ाया, और 2 degree को solvation भी उतना ज़्यादा नहीं घटाया, इसी region से 2 degree जो है सबसे ज़्यादा basic हो जाता है, इसलिए यहाँ पर 2 degree का order सबसे ज़्यादा है, और अगर methyl लिया, तो यहाँ पर 1 degree, उसके बाद 3 degree का order आता है, अगर R का value, यानि alkyl group आपको जो connected है वो इथाईल है, यानि C2H5 है, तो उसमें जो order आता है, वो आता है, 2 degree, 3 degree, 1 degree और उसके बाद ammonia, तब देखिए, दोनों ही cases में दो चीज़ fix है, 2 degree और ammonia यहाँ भी है, 2 degree यहाँ भी है, ammonia यहाँ भी है, तो एक चीज़ fix है, इस चीज़ को हम ऐसे लिखके दिखा सकते हैं, C2H5 twice NH, इससे ज़्यादा हो जाएगा C2H5 twice N, और यहाँ हो जाएगा C2H5 primary है, तो C2H5 NH2, और इसके बाद आ जाएगा आपका ammonia, तो यही बेसी CT का order है, यानि एक ही चीज़ आपको याद रखना है, कि अगर आपका methyl है, तो पहले 1 degree आएगा, उसके बाद 3 degree आएगा, अगर आपका methyl है, तो पहले 3 degree आएगा, उसके बाद 1 degree आएगा, तो इसको याद रखने का बड़ा ही simple तरीका है, आप इसमें एक number याद रखिए, 213, यानि जब methyl होगा, तो 213 का rule लगेगा, और जब ethyl है, तो rule लगेगा 231 का, अब अगर confused हो रहे हैं, कि 213, 231 तो बड़ा simple है, एक पहले आता है, एक छोटा number को denote करता है, यानि एक जो है methyl को denote करता है, और इस case में जो 3 है, वो ethyl को denote करता है, तो 213 है, यानि 213 का, यानि secondary primary and tertiary amine का order है, और जहां पे 1 जो है methyl को, और 3 जो है ethyl को denote कर रहा है, तो इसको अगर याद रखे, तो आपको basicity का order निकालने में आसानी होगा, अगर methyl group attached है, या ethyl group attached है, amine के case में, तो हम कर सकते हैं, कि ethyl के case में hydrogen bonding उतना अच्छा से नहीं बनेगा, मगर methyl के case में hydrogen bonding बनेगा, और order आपको याद रखना पड़ेगा, कि methyl के case में 213 का order है, और ethyl के case में 213 का order है, तो इसको अगर याद रखेगा, तो आप basicity of amine से related कोई भी question का answer कर सकते हैं, और next video में हम लोग resonance जो एक और effect है, जो कि basicity of amine को influence करता है, तीन factor हमने देखा, वो है inductive effect, hysteric effect and solvation energy, एक factor जो और important है, वो है resonance का effect, जो कि air oil में आता है, उसको हम लोग next video में discuss करेंगे, आसा करते हैं कि आपको ये video अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के वीच सेयर के लिए, तब तक के लिए, thank you, bye, take care.